नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? प्रेसिपिटेशन को हम लोग यहाँ पे समझने की कोशिश करेंगे। ये प्रेसिपिटेशन होता क्या है जिसको आप बारिश बोलते हो। हालांकि प्रेसिपिटेशन एक बहुत ब्रॉड टर्म्स है, इसमें बर्फ का गिरना, हेल्स का गिरना, ओलों का गिरना या फिर पानी का गिरना, ये सब प्रेसिपिटेशन की कैटेगरी के अंदर ही आता है। तो एक एक करके देखते हैं क्या है precipitation. The process of continuous condensation in free air helps the condensed particles to grow in size. When the resistance of the air fails to hold them against the force of gravity, they fall onto the earth's surface. So after the condensation of water vapor, the release of moisture is known as precipitation. बहुत सिंपल है, मैंने आपको कई बार बताया है कि भाई हवा जब ऊपर उठती है गर्म होके तो ऊपर जाती है, जितनी ज्यादा गर्म होगी उसके अंदर उतना ही मॉइस्चर होगा। और इसको मैंने आपको रेन वर्ड साइड जो हवाएं हिट कर रही थी उससे भी समझाया था। रेन वर्ड साइड जो हवा उठ के ऊपर जाके बारिश कराती है, माउंटेन का जिसमें इन्वॉल्वमेंट होता है उसको ओरोग्राफिक कहते हैं। और जब सिर्फ टेम्परेचर के चलते हवा ऊपर उठ के नीचे बारिश करा रही, कन्वेक्शनल कहते हैं। अभी convectional, orographic, cyclonal, frontal rainfall सब इसी चैप्टर में आएंगी, कुछ है नहीं, सब वैसे भी मैं आपको समझा चुका हूं। बस टॉपिक को ऑर्गेनाइज तरीके से कंप्लीट करवाने के लिए, एक कंप्लीशन के लिए, एक टोटलिटी के लिए देखेंगे। तो हमने देखा कि भाई हवा गर्म हुई, हवा के गर्म होने के साथ साथ उसकी मॉइस्चर कैरिंग कैपेसिटी बढ़ी, वो हवा ऊपर उठी। जैसे जैसे वो हवा ऊपर उठेगी वो ठंडी होगी, क्योंकि ऊपर टेम्परेचर कम है। जब वो ठंडी होगी तो उसके चलते वो अपनी लेटेंट हीट छोड़ देगी और जो मॉइस्चर है वो मॉइस्चर आपका वाटर ड्रॉपलेट्स के फॉर्म में हवा में तैरने लगेगा या फिर आइस क्रिस्टल्स के फॉर्म में हवा में तैरना लगेगा। ये इस बात पे डिपेंड करेगा ये जो कंडेंसेशन हो रहा है ये फ्रीजिंग पॉइंट के ऊपर हो रहा है या फ्रीजिंग पॉइंट के नीचे हो रहा है। तो ऊपर आप देखोगे कि क्लाउड्स टंगे रहेंगे आसमान में, क्लाउड्स टंग जाएंगे आपके आसमान में, ठीक है। These clouds will be you know hanging in the air, ठीक है भाई। अब ये क्लाउड्स आसमान में टंगे रहेंगे, लेकिन आपको पता है कि हर चीज के ऊपर ग्रेविटी पड़ती है, तो इन क्लाउड्स के ऊपर भी ग्रेविटी पड़ेगी। ऑब्वियस ही बात है, इन क्लाउड्स में भी वजन है, इन क्लाउड्स में भी पानी है। वो पानी आपका प्योर लिक्विड के फॉर्म में हो या फिर आपका आइस के फॉर्म में हो, है तो अब इनका कुछ भार होगा, वजन होगा, ये नीचे गिरने की कोशिश करेंगे। जब ग्रेविटी इतनी ज्यादा होगी कि वो इस पानी को नीचे गिरा दे, तब आप देखोगे कि क्लाउड्स नीचे बरस जाएंगे प्रेसिपिटेशन के फॉर्म में। जब तक ग्रेविटी इनके ऊपर हावी नहीं है तब तक ये आप देखोगे कि वाटर ड्रॉपलेट्स और आपकी जो आइस क्रिस्टल्स है वो हवा में एज क्लाउड्स तैरते रहेंगे। क्लाउड की परिभाषा मैं आपको पहले बता चुका हूं। और ये क्लाउड्स ग्रेजुअली फॉर्म होते हैं, धीरे धीरे होके फॉर्म होते रहते हैं। देखिए क्लाउड्स का प्रेसिपिटेट होना, नए क्लाउड्स फॉर्म होना, ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। आपको पता है कि गर्म हवा हर समय ही ऊपर आसमान की तरफ उठ रही है, हर समय ही ऊपर जाके वो ठंडी हो रही है, वो अपनी लेटेंट हीट छोड़ रही है, वो उसके चलते उसका मॉइस्चर पानी में बदल रहा है, आइस क्रिस्टल्स में बदल रहा है, वो क्लाउड में कन्वर्ट हो रही है। तो ये कंटिन्यूअस प्रोसेस है। अब पहले क्लाउड में कन्वर्ट होगी तो छोटा क्लाउड होगा, फिर बड़ा क्लाउड होगा, फिर बड़ा क्लाउड होगा, चूंकि प्रोसेस बड़ा होता जाएगा, जब बहुत ज्यादा बड़ा क्लाउड हो जाएगा और अब वो क्लाउड उस मॉइस्चर को नहीं पकड़ सकता, उसकी कैचिंग कैपेसिटी खत्म हो चुकी है, ग्रेविटी उसके ऊपर बहुत इफेक्ट मार रही है, तो वो नीचे बरस जाएगा। वो नीचे बरसेगा तो वो पानी छोड़ देगा, चाहे वो बर्फ के फॉर्म में छोड़े और चाहे वो आपका पानी के फॉर्म में छोड़े, और इसी को आप बोलते हो प्रेसिपिटेशन। तो जैसा कि बोला है, प्रेसिपिटेशन में take place in the form of liquid और सॉलिड। तो बर्फ और पानी में क्यों बोल रहा था, आई होप आपको समझ में आ गया हो। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पर लाइक का बटन दोस्तों, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया बिल्कुल कर लीजिए, अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब करवा दीजिए। आप अपने दोस्तों को वीडियोस रिकमेंड कर सकते हैं जो इस प्रकार की वीडियोस में इंटरेस्टेड हैं। मैं जनरल स्टैटिस्टिक्स टॉपिक्स की तो वीडियोस बनाता ही हूँ, डेली के बेसिस पे हिंदू एडिटोरियल का डिस्कशन और करंट अफेयर्स भी बनाता हूँ, और इंटरेस्टिंग Issues in News के टॉपिक्स भी मैं आपके लिए कवर करता हूँ। तो आप चैनल को एक वाइड वेराइटी ऑफ कह सकते हैं ऑडियंस के लिए रिकमेंड कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहां पे अपने मैसेज भेजते रहिए। प्रीलिम्स तक मेरा शेड्यूल थोड़ा टाइट चल रहा है, तब तक शायद मैं इंस्टाग्राम के मैसेजेस और मेल के जवाब ना दूं, क्योंकि थोड़ा सा स्पीड में जैसे जैसे भी मुझे समय मिलता है मैं चैनल पे काम करता रहता हूँ। और साथ साथ Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर्स की पीडीएफ रेगुलरली अपलोड करी हुई मिल जाएंगी। Harshit Dwivedi डॉट कॉम पे जाके डेली बेसिस पे आप करंट अफेयर्स पढ़ भी सकते हैं। Hindu editorial daily current affairs रोज के बेसिस पे वेबसाइट पे अपलोड होता है। इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, वेबसाइट सबका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा। अब वापस आते हैं, Precipitation in the form of water is called rainfall. मैं सिंपल बताया भाई, पानी बरसा तो Rainfall हो गई, ठीक है, आइस बरसी तो Snowfall हो गई। अब पानी कब बरसेगा? देखिए पानी तो पानी तब रहेगा ना वो जब जीरो डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर है। अगर वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे पहुंच गया या उससे नीचे चला गया तो वो बर्फ बन जाएगा, लेकिन अगर वो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के ऊपर है तो वो पानी रहेगा। और वही प्रेसिपिटेशन अगर जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के नीचे हो रहा है तो वो Snowfall के फॉर्म में होगा। Snowfall में आपको फाइन फ्लेक्स ऑफ स्नो नीचे गिरते हुए नजर आएंगे, बड़ी ही खूबसूरत सी लगती है। अब Snowfall भी देखिए अलग-अलग प्रकार की होती है, कभी-कभी वो वायलेंट हो जाती है और कभी-कभी पिक्चरों में दिखता था एकदम प्लीजेंट सी Snowfall हो रही है, धीरे-धीरे करके बर्फ नीचे गिर रही है। क्रिसमस के समय पे बहुत सारी पिक्चरों में पिक्चराइजेशन किया जाता है। अब देखिए Snowfall कैसे दिखती है, ये आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में नजर आ रहा है। ये स्नो के फ्लेक्स आपको कार की स्क्रीन के ऊपर गिरते हुए नजर आ रहे हैं, तो ये Snowfall है। अब ये Snowfall थोड़ी जेंटल भी हो सकती है, ये Snowfall थोड़ी एक्सट्रीम भी हो सकती है। ये बेसिकली आपकी ऐसी होती है Snowfall. मैंने एक आपको हल्का फुल्का आइडिया दे दिया। फिर ये जो Snowfall में मॉइस्चर रिलीज होता है, भैया देखिए स्नो गिर रही तो है तो वो पानी, अब वो पानी सब फ्रीजिंग टेम्परेचर पे नीचे गिर रहा है तो बर्फ बन गया। इसका जो शेप होता है वो हेक्सागोनल क्रिस्टल्स होता है। तो अब ये जो क्लाउड फॉर्मेशन हुआ, क्लाउड से नीचे गिरी, एटमॉस्फेयर से नीचे होते हुए आई, तो हेक्सागोनल क्रिस्टल्स के फॉर्म में ये बर्फ गिरती है। अब ये हेक्सागोनल क्रिस्टल्स क्यों बने, ये ज्यादा जानने की आपको जरूरत नहीं है। बस आप कह सकते हो कि these crystals form flakes of snow.
ठीक है, कैसे दिखते हैं क्रिस्टल्स, अभी मैंने आपको वीडियो में दिखाया। कुछ इस प्रकार के हेक्सागोनल क्रिस्टल्स होते हैं। एडवांस ज्योग्राफी में घुसना पड़ेगा, ज्यादा दिमाग लगाने की जरूरत नहीं है। ठीक है, फिर आगे बात करते हैं। Besides rain and snow, other form of precipitations are sleet and hail, though the latter are limited in occurrence and are sporadic in both time and space. मतलब कि देखिए, Hail storm का तो मैंने पहले भी आपको वीडियो दिखाई है, Sleet और Hail, तो ये बेसिकली Sleet और Hail भी एक प्रकार की स्नो का ही प्रेसिपिटेशन है। अब Snowfall के अंदर एक तो मैंने आपको स्नो फ्लेक्स की Rainfall दिखा दी, दूसरी Snowfall में आपका नजर आ रहा है Sleet और Hail. अब क्या है यह, पहले समझने की कोशिश करते हैं, फिर मैं आपको एक पिक्चर या फिर वीडियो रिप्रेजेंटेशन के थ्रू भी चीजें दिखाने की कोशिश करूंगा। Sleet है क्या? It is frozen rain drops and refrozen melted snow water. When a layer with the temperature above freezing temperature, uh, freezing point overlies a sub-freezing layer near the ground, precipitation takes place in the form of sleet. Raindrops which leave the warmer air encounter the colder air below. As a result, they solidify and reach the ground as small pellets of ice, not bigger than the raindrop from which they are formed. अब समझिए, पहला यहां पे स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, Sleet is frozen rain drops, पहला तो ये बोला। दूसरा रीफ्रोजन मेल्टेड स्नो वाटर। ये दो चीजें आपको समझने की कोशिश करनी है। फ्रोजन रेन ड्रॉप्स मतलब कि अब देखिए पानी बरसा, अब पानी बरसा तो पहले जब आपका जो मॉइस्चर था वो मॉइस्चर आपका आइस के फॉर्म में गया, वो आइस नीचे गिरी, या फिर आपने क्या किया कि भाई पानी नीचे गिरा और पानी फिर बाद में बर्फ बन गया, तो पानी नीचे गिरा बाद में बर्फ बन गया। अब ऐसे Snowfall बनती है, लेकिन कभी-कभी ये Sleet में कन्वर्ट हो जाती है। ठीक है, इसमें एक मैकेनिज्म और होता है कि भाई पानी नीचे बरसा, स्नो के फॉर्म में बरसा, अब वो स्नो जब नीचे गिर रही है, ठीक है, मतलब यहां पे मान लीजिए क्लाउड्स है, नीचे जमीन है, स्नो नीचे गिरी, जब स्नो नीचे गिरी तो यहां पे इसको एक वार्म एयर पार्सल मिला, गर्म जगह मिली। इस वार्म एयर पार्सल के चलते वो जो स्नो थी वो पिघल गई, और जब वो स्नो पिघल गई तो वो पानी में कन्वर्ट हो गई, वाटर में कन्वर्ट हो गई। वो वाटर फिर नीचे जाएगा, वो वाटर जब यहां सरफेस पे पहुंचेगा तो यहां ठंड की वजह से वो फिर से बर्फ में बदल जाएगा। अब जो बर्फ बनेगी ना उसको आप बोलते हो Sleet. समझ गए बात को? तो भाई ऊपर बने क्लाउड्स, क्लाउड से निकला पानी। अब मान लीजिए कि ऊपर जो क्लाउड्स थे वो सब फ्रीजिंग टेम्परेचर वाले क्लाउड्स थे, तो वहां से सीधे स्नो ही निकली, Snowfall सीधे सीधे निकलती है, नीचे आते आते वो हेक्सागोनल क्रिस्टल स्नो फ्लेक्स की तरह हमको नजर आते हैं। तो अब ये जो बर्फ निकली Snowfall के फॉर्म में आपकी क्लाउड से, उसको नीचे एक वार्म एयर पार्सल मिला या गर्मी मिली, उसके चलते वो बर्फ पानी में पिघल गई। अब पानी नीचे गिर रहा है, अब वो पानी पानी की तरह नीचे गिरता अगर नीचे सब जीरो टेम्परेचर्स ना होते। वो पानी जब नीचे आएगा तो वो फिर जम जाएगा। अब वो जब गिरेगा वो Sleet के फॉर्म में गिरेगा।
Sleet कैसी नजर आती है तो इस पर्टिकुलर वीडियो को देखिए, यहाँ पे भी बर्फ के टुकड़े से गिर रहे हैं। अब ये एक्चुअली एग्जैक्टली स्नो फ्लेक नहीं है, इसको आप बोलते हो स्लीट। तो स्लीट कुछ इस प्रकार की नजर आती है, ठीक है ना। ओवरऑल जब आप इन बर्फ के टुकड़ों को पास से देखोगे तो आपको डिफरेंस पता चलेगा। तो ये स्लीट है और पहले जो मैंने आपको दिखाया था वो Snowfall थी। और यहाँ पे आपको Hail storm नजर आ रहा है, बिल्कुल राउंडेड राउंडेड टुकड़े यहाँ पे गिर रहे हैं हेल्स के। ये बड़े भी होते हैं और यहाँ पे Hail storm आपको थोड़ा सा बड़ा सुहावना सा दिख रहा है, कभी-कभी तेज भी हो जाता है। तो जब ये Hail storm तेज होगा कार के कांच वांच सब तोड़ देगा। यहाँ तो चलो धीमा हो रहा है तो कार के कांच नहीं तोड़ेगा, ठीक है। फसलें असलें खराब हो जाती हैं, हालांकि फसलों को तो आपका Hail storms के साथ साथ स्लीट भी नुकसान पहुंचाता है। तो ये जो मैंने आपको Hail storm दिखाई, देखिए Hail storm के बारे में यहाँ पे क्या लिख रखा है। Sometimes drops of rain after being released by clouds become solidified into small rounded solid pieces of oil. Hailstorm में जो बर्फ के टुकड़े गिरे तो बिल्कुल गोल गोल थे, इसलिए उनको आप हेल स्टोन्स बोलते हो। तो बिल्कुल गोल गोल राउंड जो बर्फ के टुकड़े नीचे गिरते हैं ना, उसको Hail storm बोलते हो या फिर आप हेल स्टोन बोलते हो, ठीक है। तो ये जो रेन वाटर होता है वो बहुत सारी क्लाउडियर कोल्डर लेयर्स के थ्रू जब पास होता है तो रगड़ रगड़ के रगड़ रगड़ के वो you know rounded बर्फ के टुकड़ों में बदल जाता है, जिसको आप हेल स्टोन्स बोलते हो। तो हेल स्टोन्स में सेवरल कंसेंट्रिक लेयर्स होती हैं आइस की एक दूसरे के ऊपर। तो ठीक है, पानी नीचे गिर रहा था, पानी बर्फ बना, इसके ऊपर और बर्फ चिपकती गई और बर्फ चिपकती गई और बर्फ चिपकती गई। चूंकि कंसेंट्रिक लेयर्स ऑफ बर्फ चिपक रही है, मतलब बहुत सारी कोल्डर लेयर्स के थ्रू वो नीचे गिर रहा है। अभी Snowfall में और नॉर्मल आपका कह लीजिए Sleet storm में, स्लीट में और Snowfall में सक्सेसिव कोल्डर लेयर्स नहीं आती उनके रास्ते में। अगर उनके रास्ते में भी सक्सेसिव कोल्डर लेयर्स आएंगी तो वो भी Hail storm में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो सक्सेसिव कोल्डर लेयर आएंगी तो क्या होगा कि सक्सेसिवली जो मॉइस्चर है वो आइस के फॉर्म में इस वाटर ड्रॉपलेट की चारों तरफ चिपकता जाएगा और एयर के फ्रिक्शन से बाहर की जो सरफेस है वो स्मूथ होती जाएगी और वो बिल्कुल गोले जैसे पेबल्स के फॉर्म में जमीन पे गिरेगा, जिसको आप बोलोगे हेल स्टोन। समझ गया बात को? क्या अब चीजें आपको क्लियर हो रही है। स्लीट आपने देख लिया, तो स्लीट में क्या हुआ कि या तो पानी गिरा या पहले बर्फ गिरी। अब वो बर्फ बाद में पानी में कन्वर्ट हो गई। पानी में कन्वर्ट होने के बाद फिर से जब वो जमीन के पास पहुंची तो ठंडा था तो वो फिर से बर्फ बन गई। तो अगर सीधे सीधे बर्फ गिरी नीचे जमीन पे पहुंच गई तो Snowfall हो गई, स्नो फ्लेक्स दिख रहे हैं आपको, हेक्सागोनल क्रिस्टल्स। अब वो बर्फ पहले पिघल गई और फिर से बर्फ बनी तो हो गई स्लीट। और बर्फ बहुत सारी कोल्डर लेयर्स के थ्रू पास होती हुई आई, कंसेंट्रिक राउंड सर्कल्स में बदलती चली गई, तो वो हो गई Hail storm. तो Hail storm, Sleet और आइस फ्लेक्स यानी कि Snowfall, इनके बीच का जो माइनर डिफरेंस है वो आपको पता है। और बारिश कैसे होती है, पानी कैसे बरसता है, ये तो देखिए आपको पता ही है। हम सब लोगों का मन होता है कि यार एक बार तो Snowfall देखें, एक बार तो Snowfall देखें। मन तो मेरा भी है, बर्फ मैंने बहुत देखी बट Snowfall मैंने कभी नहीं देखी है। माइनस आठ डिग्री सेंटीग्रेड, माइनस पांच डिग्री, माइनस दस डिग्री सेंटीग्रेड, इन सब टेम्परेचर्स में मैं गया हूं, बट अनफॉर्चुनेटली जिस समय पे गया उस समय पे कोई Snowfall नहीं हो रही थी, ठीक है।
तो कभी कभी किस्मत अच्छी होती तो मनाली जाओ या कश्मीर जाओ, वहां पे भी Snowfall देखने को मिल जाती है। मैं जब जब गया देखने को मिली नहीं, एक्चुअली मैं दिसंबर में इसीलिए गया था, बट मिलती नहीं है। वो लोग हो सकता है जो लोग पहाड़ के इलाकों में रहते हैं उनके लिए नॉर्मल बात हो। तो ये सब नेचुरल फिनोमिना है जो कि आईज को बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन अगर ये वायलेंट फॉर्म में हमारे सामने आएंगे तो उतना ही रुला भी जाएंगे। तो ये सब चीजें थी। ओके, टाइप्स ऑफ रेनफॉल्स को जल्दी देखेंगे और फिर उसके बाद हम लोग जल्दी से इस चैप्टर को खत्म करके नेक्स्ट चैप्टर पे चलेंगे। मैं कोशिश कर रहा हूँ चीजें जल्दी समझाने की, बट कॉन्सेप्ट ट्रिकी हैं तो मैं थोड़ा टाइम भी ले रहा हूँ ताकि ढंग से आप चीजें समझ जाओ। थैंक यू फॉर वॉचिंग। ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो लेक्चर को शेयर करिएगा। Good bye.